13 जुलाई को 90 साल बाद दिखेगा आषाढ़ पूर्णिमा का चांद, चार राशियों की लगेगी लाटरी। दोस्तों, पूरे 90 सालों के बाद 13 जुलाई दिन बुधवार को दिखेगा गुरु पूर्णिमा का चांद। इन चार राशि वालों की लगने वाली है लाटरी। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से 13 जुलाई दिन बुधवार को आषाढ़ पूर्णिमा के दिन बन रहे हैं महाशुभ संयोग, महालक्ष्मी योग से इन चार राशि वालों की लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। स्वयं माता लक्ष्मी जी अब इन चार राशि वालों के घर पधार रही हैं, जिससे अब इन चार राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। और इन चार राशि वालों के जीवन में माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन चार राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों दोस्तों वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां कौन कौन सी है जिनके ऊपर माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से 13 जुलाई आषाढ़ पूर्णिमा के दिन बन रहे इस महालक्ष्मी योग से लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चार राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। दोस्तों, आषाढ़ माह में पड़ने वाली पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन चार वेदों का ज्ञान देने वाले महर्षि वेदव्यास जी का जन्म हुआ था। मानव जाति के प्रति उनमें योगदान को देखते हुए उनके जन्मोत्सव को गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। आषाढ़ पूर्णिमा के दिन महर्षि वेदव्यास जी ने पहली बार मानव जाति को चारों वेदों का नाम दिया था, ज्ञान दिया था, इसीलिए इन्हें प्रथम गुरु की उपाधि दी जाती है। साथ ही साथ गुरु पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी का विशेष रूप से पूजन किया जाता है और भगवान विष्णु जी का पूजन करने का और माता लक्ष्मी जी का पूजन करने का विशेष महत्व होता है। जी हाँ दोस्तों, इस बार आषाढ़ पूर्णिमा का महापर्व 13 जुलाई दिन बुधवार को मनाया जाएगा। पंचांग के अनुसार इस साल आषाढ़ पूर्णिमा के दिन मंगल, बुध, गुरु और शनि शुभ स्थिति में है। इनकी इस शुभ स्थिति की वजह से गुरु पूर्णिमा यानी कि आषाढ़ पूर्णिमा पर कई सारे राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है। इस बार की यह गुरु पूर्णिमा बहुत ही खास मानी जा रही है। इस बार की यह आषाढ़ पूर्णिमा बहुत ही शुभ संयोगों में आ रही है। इस पावन दिन आप सुबह जल्दी उठकर स्नान करें। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का बहुत ही अधिक महत्व होता है। जो लोग पवित्र नदियों में स्नान करते हैं उन्हें अच्छे पुण्य फल की प्राप्ति होती है। खास बात तो यह दोस्तों कि इस बार का यह आषाढ़ पूर्णिमा के दिन दिखने वाला चांद नब्बे सालों के बाद अद्भुत नज़ारा देखने को मिलेगा, क्योंकि इस बार औरों यानी कि अन्य पूर्णिमाओं की तुलना में इस बार का जो चंद्रमा दिखाई देगा ये काफ़ी बड़ा दिखाई देगा और काफ़ी ज़्यादा चमकीला दिखाई देगा। जी हाँ दोस्तों, नब्बे नब्बे सालों के बाद ऐसा यानी कि अद्भुत चमत्कार देखने को मिलेगा। दोस्तों बता दें कि इस बार का यह Ashadh Purnima बहुत ही खास है। इस दिन सर्वार्थ सिद्धियोग और अमृत सिद्धियोग का निर्माण हो रहा है। दोस्तों बता दें कि पूर्णिमा की तिथि माता लक्ष्मी जी को समर्पित है। माता लक्ष्मी जी इस दिन प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं और भगवान विष्णु जी को भी समर्पित होती है यह तिथि। दोस्तों इस दिन सबसे पहले सूर्योदय से पहले उठे, नहा धोकर और फिर इस दिन स्वच्छ वस्त्र धारण करें और फिर आप व्रत करने का संकल्प भी ले सकते हैं, चाहे तो व्रत भी कर सकते हैं और इस दिन खीर बना करके माता लक्ष्मी को भोग जरूर लगाएं। साथ ही आप इस दिन गंगा नदी सरोवर में स्नान करें। नहीं जा सकते तो अपने घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल डालकर नहाएं जरूर, तो तीर्थ स्थानों का पुण्यफल मिलता है। दोस्तों इस दिन माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा आराधना करने के बाद फिर यथा योग संभव आप दान करें गरीबों को, वस्त्र का दान करें, कंबल का दान करें और तिल का दान करें, यानी जितना ज़्यादा हो सके दान करें। खास बात यह है दोस्तों कि इस दिन आप रात में चंद्रमा की भी पूजा जरूर करें। आप एक लोटा जल ले लें, उसमें थोड़ा सा दूध और कच्चा चावल और मिश्री डाल के चंद्रमा को अर्घ दें और अपनी विशेष मनोकामना जरूर बोले। खास बात तो यह है दोस्तों कि इस बार की इस Ashadh Purnima के दिन दिखने वाला चांद अन्य पूर्णिमाओं की तुलना में काफ़ी ज़्यादा बड़ा और चमकीला दिखाई देगा। तो दोस्तों इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग भी बन रहे हैं, अमृत सिद्धियोग और सर्वार्थ सिद्धियोग, जिसके कारण माता लक्ष्मी खास कृपा इन चार राशि वालों पर पड़ने जा रही है। इन चार राशि वालों की अब लगने वाली है लाटरी। जी हाँ दोस्तों, इन चार राशि वालों की किस्मत अब माता लक्ष्मी जी स्वयं संवारने वाली हैं। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जिनके लिए माता लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि बरसने से इनकी लाटरी लगने वाली है। आज हम आपको इस वीडियो में इन्हीं भाग्यशाली राशियों के बारे में बताएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहली और भाग्यशाली जो राशि आती है वो है यहाँ पर दोस्तों बता दे मिथुन राशि। मिथुन राशि के को बता दे कि अब आपकी लाटरी लगने वाली है। तेरह जुलाई को नब्बे साल बाद दिखेगा Ashadh Purnima का चांद और इस दिन कई दुर्लभ शुभ संयोग बनने से अब आपकी लाटरी सट्टा में भाग आजमाएंगे तो विशेष लाभ होगा। इनका माह में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। साथ ही साथ धन की स्थिति मजबूत रहेगी, कारोबार की स्थिति जबरदस्त मजबूत रहने वाली है और कई सारे व्यापारिक स्थल पर चल रहे परेशानियां भी आपके खत्म होने वाली है। साथ ही दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। व्यापार में उतार चढ़ाव जो बने थे वो खत्म होंगे और अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त करेंगे।
माता लक्ष्मी कृपा से अब आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। माँ लक्ष्मी कृपा से आपकी आमदनी बढ़ेगी, साथ ही धन के स्रोत बढ़ेंगे, तेज़ी से आप मुनाफा कमाते नज़र आएँगे। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से आपको लाभ मिलेगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का मौका मिलेगा। माँ लक्ष्मी कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। अब अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बता दें कि माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण लाभ मिलने वाला है। इनकम आय में वृद्धि होगी, हर क्षेत्र में आपको कामयाबी प्राप्त होगी। बता दें कि वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे, धन इनकम आय में वृद्धि होगी, साथ ही साथ व्यापारिक स्थल पर चल रहे विवाद खत्म होंगे। व्यापार में आपको कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल देखने को मिलेगी। साथ ही व्यापारिक स्थल पर तो अच्छा रहेगा, लेकिन नौकरी में प्रमोशन और पद प्रतिष्ठा मान सम्मान की प्राप्ति होगी। नए कार्यों में वृद्धि होगी, कुछ अच्छे कार्य कर जाएँगे, कुछ आप लाभदायक स्थितियाँ आपके लिए बनेंगी। जो अभी तक आपको कामयाबी नहीं मिल पा रही थी वो कामयाबी मिलेगी। साथ ही आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। साथ ही साथ बता दें कि विदेश की यात्राएँ कर पाएँगे और वैवाहिक जीवन में अच्छा रहेगा, सुख संपत्ति का लाभ होगा, धन संपत्ति यश में वृद्धि होगी। माँ लक्ष्मी कृपा से आपके लिए 13 जुलाई को दिखने वाला यह चाँद जो Ashadh Purnima का चाँद दिखाई देगा बहुत ही लाभदायक रहेगा। इस दिन आपके लिए काफ़ी लकी रहने वाला, क्योंकि इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने से आपको लाभ होने वाला है। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है वो यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के आपको अब आपकी आमदनी बढ़ेगी, धन में इनकम में लाभ होगा, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। लगातार अगर प्रयास करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी। साथ ही साथ बता दें कि भागदौड़ बनी रहेगी। स्टूडेंट के लिए अच्छा रहेगा, प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने का मौका मिलेगा। महत्वपूर्ण क्षेत्रों से आप जुड़ सकते हैं। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का मौका मिलेगा। लगातार प्रयास करेंगे तो सफलता कदम चूमेगी। दोस्तों, इस बार की Ashadh Purnima के दिन कई सारे शुभ दुर्लभ शुभ संयोग बनने से आपके लिए लाभदायक स्थितियां रहने वाली है। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। माता लक्ष्मी कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा। माँ लक्ष्मी कृपा से आपकी आमदनी बढ़ेगी, धन के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापारिक स्तर पर चल रही परेशानियां आपकी खत्म हो जाएँगी। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि है जिसकी लाटरी लगने वाली है वो है मीन राशि। मीन राशि के आपको बता दें कि इस बार की यह Ashadh Purnima के दिन बन रहे दुर्लभ शुभ संयोग से आपको लाभ और फायदा होने वाला है। बता दें कि इस समय बैंक से कोई लोन वगैरह मंजूर होगा जिससे आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामले में लाभ होगा। साथ ही कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। आपकी आमदनी में धन में वृद्धि होगी। आपके कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे। लगातार अगर आप प्रयास करेंगे तो सफलता कदम चूमेगी। बता दें कि आप धन संपत्ति का लाभ होगा, गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, घर के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। स्टूडेंट के लिए अच्छा रहेगा, विद्यार्थियों के लिए किसी चमत्कार से कम नहीं रहेगा।
स्टूडेंट इसमें परीक्षा, प्रतियोगी परीक्षा में व्यस्त रहेंगे और किसी महत्वपूर्ण एग्जाम में भाग लेने का मौका मिलेगा। इंटरव्यू में पास होते नजर आएंगे और अच्छे कार्य में वृद्धि होगी। कुछ नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। महत्वपूर्ण सफलता कदम चूमेगी। लाभ की स्थिति लगातार बनी रहेगी। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। साथ ही बता दें कि इन चार राशियों की लॉटरी सट्टे में भाग जमाने से इनके भाग में वृद्धि होगी। साथ ही साथ इन्हें व्यापार में जबरदस्त कोई डील फाइनल होगी और लाभ देखने को मिलेगा। माता लक्ष्मी कृपा इन चार राशियों पर बढ़ने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा जय माँ लक्ष्मी। जी हाँ दोस्तों, और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को आप एक लाइक करके अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल पर यदि पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।